Hello everyone, I hope you all are very well. I am MAYANK AGRAWAL. आज के एडिटोरियल्स देख लेते हैं। सबसे पहला जो एडिटोरियल है ये बात कर रहा है जो न्यू एडमिनिस्ट्रेशन आने वाला है यूएसए में, जो कि जो बाइडेन का एडमिनिस्ट्रेशन है, उसके बारे में, उससे INDIA के कैसे रिलेशन होने वाले हैं और किन टॉपिक पे INDIA से वो बात करने वाले हैं, उसके ऊपर ये आर्टिकल है। ये जो सेकंड आर्टिकल है इसको डिस्कस नहीं करेंगे। ये बात कर रहा है कि जो अर्नब गोस्वामी का रिलीज़ है, उस रिलीज़ को जो अदर केसेस हैं जो पर्सनल लिबर्टी से रिलेट करते हैं, ऐसे बहुत सारे जो इनमेट्स हैं, डिफरेंट जो जेल है INDIA की, उनको आखिर क्यों रिलीज़ नहीं किया जा रहा है। साथ में अगर अर्नब गोस्वामी को रिलीज़ किया जा सकता है तो उनको क्यों नहीं रिलीज़ किया जा सकता, ऐसा मतलब इस आर्टिकल में डिस्कस किया है। ये सेकेंड आर्टिकल जो है वो अफोर्डेबल हाउसिंग के बारे में बात कर रहा है कि कैसे अफोर्डेबल हाउसिंग को बढ़ावा देके गवर्नमेंट जो है क्लीनलीनेस, हाइजीन और जो सोशल इश्यूज़ हैं उनसे फ़ाइट कर सकती है। और इस आर्टिकल को भी डिस्कस नहीं करेंगे, इसमें जो बाइडेन की जो फॉरेन पॉलिसी है उसके बारे में बात की गई है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो गवर्नमेंट ने जो डिफरेंट जो आत्मनिर्भर भारत की वजह से जो स्टिमुलस पैकेज दिया था, आत्मनिर्भर भारत 1.0, 2.0 एंड 3.0, उसके बारे में बात की गई है कि आखिर इतना ज़्यादा गवर्नमेंट की हेल्प करने के बाद भी जो है वो डिमांड क्यों इस पर नहीं हुई, डिमांड क्यों नहीं बढ़ी, उसके बारे में बात कर रहा है ये आर्टिकल। और ये जो नेक्स्ट आर्टिकल है ये बात कर रहा है कि जो दो वैक्सीन हैं, एक है फाइज़र कंपनी की वैक्सीन और एक है मॉडर्ना कंपनी की वैक्सीन, दोनों के बीच में कॉन्ट्रास्टिंग डिफरेंस है स्टोरेज के लिए। जो फाइज़र कंपनी है उसका जो स्टोरेज, स्टोरेज टेम्परेचर है वो माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस है, जो कि नॉर्मली हर जो वर्ल्ड की जो कंट्रीज़ हैं, डेवलपिंग या लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे वो फैसिलिटी जो है वो नहीं मिल पाएगी। तो फिर जो मॉडर्ना कंपनी की वैक्सीन है उसको जो है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे भी वो सर्वाइव कर जाती है, तो उसके बारे में बात की गई है। नेक्स्ट ये आज का जो कैरिकेचर है ये डिस्कस करता है कि जो डिफरेंट गवर्नमेंट्स हैं वो जो हरियाणा गवर्नमेंट है, यूपी गवर्नमेंट है एंड मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है, उन्होंने अभी वक्तव्य दिया है कि वो जो लफ्ज़ जिहाद है उसके ऊपर कोई ना कोई जो है वो लॉ लेके आने वाले हैं, तो उसके ऊपर ये आर्टिकल, उसके ऊपर ये कैरिकेचर बना हुआ है। अब सबसे पहले जो सबसे फर्स्ट आर्टिकल है, मैंने यहाँ पे येलो, ग्रीन और रेड कलर का यूज़ किया है। ग्रीन कलर मीन्स एक अपॉर्चुनिटी है या पॉजिटिव पॉइंट है, रेड कलर मीन्स एक चैलेंज है जो आप अपने आंसर राइटिंग फॉर्मेट में एज अ चैलेंज लिख सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसा है कि डेली जो इंडिया अमेरिका के जो डेली टाइज़ हैं उसके बारे में आ रहा है, बट आपको अगर कोई भी आंसर लिखना होगा आंसर राइटिंग फॉर्मेट में तो enough 250 words most to most 15 marks का जो क्वेश्चन है वो आपका इससे बनना चाहिए। अब इनका ये है कि डेली ये एक ना एक आर्टिकल जो इंडिया यूएसए की जो रिलेशन है उसके ऊपर डेली एक ना एक आर्टिकल आ रहा है, तो आप उस आर्टिकल्स में से कैसे न्यू न्यू पॉइंट एक्सट्रैक्ट करेंगे और अपना जो आंसर है उसको फॉर्मेट कर सकते हैं अभी से, जिससे कि आप जब एग्ज़ाम के टाइम पे रिवाइज़ कर सकें कि इंडिया और यूएसए की जो फॉरेन पॉलिसी है, because ये जो टॉपिक है वो जनरल स्टडीज़ पेपर टू से रिलेट कर सकते हैं इंडिया यूएसए रिलेशंस। तो आपको एक क्वेश्चन में एट मोस्ट आपको 250 वर्ड्स पता होने चाहिए जिसको आप अच्छे से प्रेजेंट कर सकें। तो कर लेते हैं। सबसे फर्स्ट जो आर्टिकल है इसमें बात कर रहा है कि जो इंडिया और यूएस इंडिया और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर और यूएसए के जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं जो बाइडेन, उनके बीच में टेलीफोन कॉल हुआ, जिसमें कि जो इंडिया और यूएस के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अपना इंटरेक्शन जो है वो स्टार्ट कर दिया है और फ्यूचर कोर्स ऑफ जो बायलैटरल रिलेशन होने वाले हैं उसके बारे में बात हुई। तो जो यूएसए का जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं जो बाइडेन, उनका जो डेलीगेशन है उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया, साथ में जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है इंडिया का उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया। तो तो जो बाइडेन है उन्होंने बोला और ये जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर उन्होंने बोला कि वो कमिटेड हैं कि इंडो यूएस जो कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, मतलब जितने भी इंडिया और यूएसए के स्ट्रेटेजिक रिलेशन हैं उसके लिए वो कमिटेड हैं। साथ में जो अभी सबसे बड़ा चैलेंज चल रहा है उसमें कोऑपरेट करेंगे, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का जो चैलेंज है उसमें दोनों कंट्रीज़ एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करेंगे। दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज है कि इंडिया और यूएसए में बहुत सारे जो लोग हैं वो वायरस की वजह से इन्फेक्ट हुए हैं, तो सबसे बड़ा चैलेंज इन दो कंट्रीज़ के लिए है। तो वैक्सीन को कैसे अफोर्डेबल बनाया जाए। साथ में अगली बात जो है क्लाइमेट चेंज के बारे में, एंड नेक्स्ट है जो इंडो पैसिफिक रीजन, इसके बारे में जो है वो बात की गई है। अब यहाँ पे एक कॉन्ट्रास्टिंग पॉइंट है कि जो बाइडेन जो है उन्होंने अगला एक पॉइंट भी डाला था, that is strengthening democracy at home and abroad. But India एक सोवरेन कंट्री है, मींस वो अपने डिसीजन जो है वो खुद से ले सकती है, बट यहाँ पे जो जो बाइडन का कहना है कि वो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करेंगे अपनी कंट्री में, साथ में वर्ल्ड में, तो इंडिया को ये पसंद नहीं, तो उन्होंने जो है उनका ये वाला जो पॉइंट है इसको ड्रॉप कर दिया। जो न्यू दिल्ली है वो इस बात के लिए इससे बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट है और क्रिटिकल है जो भी इन्होंने ये कमेंट किया है जो बाइडन ने। और प्रेसिडेंट इलेक्ट कमला हैरिस ने भी इस बात पे कमेंट किया है कि जो जम्मू एंड कश्मीर से आर्टिकल 370 को लास्ट ईयर फिफ्थ सितंबर को जो है वो हटा दिया गया था, तो उसके बारे में भी। और दूसरा जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है वो इंडिया को इम्पेक्ट कर रहा है, बट उनका इसमें भी आ, इंडिया नहीं चाहता है कि अदर कंट्रीज़ इसमें इंटरफेयर करें। और दूसरा जो अभी न्यू एफ सी आर ए के नॉर्म्स हैं उसमें एन जी ओज़ जो हैं उनको, जो एन जी ओज़ को जो अदर कंट्रीज़ से फंडिंग मिलती थी उसमें भी इंडिया ने कुछ कंस्ट्रेंट्स लगा दी हैं। तो इसके ऊपर जो रिलेशन है वो थोड़े आ, आ, ऐसा हो सकता है कि रिलेशन में इन तीन इश्यूज़ की वजह से कुछ इफ़ेक्ट पड़े, बट इंडिया को जो है ये इश्यूज साइड में रख के यूएसए से बात करनी चाहिए। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि दोनों लीडर्स की जो बात है वो जो सबसे बड़े इश्यूज़ हैं, जैसे ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं, साथ में जो ग्लोबल टेररिज्म है और जो कॉन्फ्लिक्ट रीजन है वर्ल्ड में बहुत सारे जो हैं वो कॉन्फ्लिक्ट रीजन्स हैं, जैसे अभी जो अज़रबैजान और आर्मेनिया के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है, इंडिया और चाइना के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स है, उसके बाद जो मिडल ईस्ट की कंट्रीज़ हैं वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है। तो ऐसे जो कॉन्फ्लिक्ट रीज़न है उन पे कोई बात नहीं हुई, साथ में ट्रेड पे भी कोई बात नहीं हुई, बट जो इंडिया और यूएसए के जो भी कोऑपरेशन के एरियाज़ हैं वो अभी बात कर रहे हैं करंट चैलेंजेस के बीच में। और साथ में जो जो बाइडन है उनकी सबसे इमीडिएट जो प्रायोरिटी होने वाली है वो होने वाली है कि कोविड नाइन्टीन से कैसे फ़ाइट किया जाए, बिकॉज़ यूएसए में 11 मिलियन जो केसेस हैं वो सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड हुए हैं और इंडिया जो है वो सेकंड मोस्ट ऐसी कंट्री है जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुई है। तो उनके पास सबसे बड़ा जो चैलेंज है कि कैसे अपनी कंट्री को कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो अफोर्डेबल रेट पे उपलब्ध कराया जाए, जिससे कि जो भी पॉपुलेशन अफेक्ट होने वाली है उनको इमीडिएट जो है वो रिलीफ दिया जा सके। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि दोनों कंट्रीज़ की जो इकोनॉमिक पॉलिसी है, कैसे वो इकोनॉमी को रिवाइव करने वाले हैं, वो ज़्यादा अलग नहीं दिखती है। दोनों की जो इकोनॉमिक कंडीशंस हो, यूएसए की हो चाहे इंडिया की हो, दोनों ने रिवाइव करने के लिए अपनी सेम पॉलिसी बनाई है। जैसे कि जो बाइडन का कहना है कि कोई भी जो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट है वो ऐसी कंपनी को नहीं जाना चाहिए जो अपना प्रोडक्ट यूएसए में नहीं बनाती। और दूसरी तरफ जो मोदी गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, उन्होंने आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम लॉन्च किया, बिल्कुल सिमिलर उसका भी केस है कि INDIA should be self reliant, जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो INDIA में ही प्रोड्यूस होने चाहिए या पॉपुलेशन को एट लार्ज वो प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए जो INDIA में बने हों। अब सेम कंडीशन यहाँ पे बन रही है। अब बात आती है क्लाइमेट चेंज के ऊपर जो बात हुई है क्लाइमेट चेंज में, जो डोनाल्ड ट्रंप 2015 में जो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड हुआ था, उससे जो है डोनाल्ड ट्रंप यूनिलेटरली बाहर चले गए थे। तो उसमें जो है जो बाइडन ने ये भरोसा दिया है कि वो आने वाले टाइम में जो है पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड में वापस आ सकते हैं और INDIA जो है वो ऐसा होप है कि जो ग्लोबल सोलर अलायंस है जो INDIA ने फ्रांस के साथ लॉन्च किया था 2016 में, उसमें भी यूएसए का जो है वो साथ INDIA को मिल सकता है। अब यहाँ पे जो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड है वो क्यों इम्पोर्टेंट है INDIA के लिए? Because जो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड है उसमें जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उन्होंने कमिट किया है कि वो हंड्रेड बिलियन डॉलर्स ऐसी कंट्रीज़ में इन्वेस्ट करेंगी जो डेवलपिंग हैं और उनकी ग्रीन टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करेंगी। इसीलिए जो पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड है वो INDIA के लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो अब यहाँ पे जैसे ही प्रेसिडेंट जो हैं वो अपना काम शुरू करते हैं तो उसके बाद देखना होगा कि INDIA और यूएसए के जो रिलेशन है वो कैसे होने वाले हैं, या जो बाइडेन जो चाइना के ऊपर उनका क्या आ, कहना है कि चाइना के साथ उनके कैसे रिलेशन हैं और चाइना की जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है उसके ऊपर जो बाइडेन क्या कमेंट करते हैं ये देखना होगा। अब नेक्स्ट बात आ रही है री री इन्वेंटिंग सिटीज़। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जो मोदी जी हैं उन्होंने अर्बन प्लानिंग और डेवलपमेंट, अर्बन प्लानिंग मींस जो अर्बन एरियाज़ हैं उनमें कैसे जो है अभी जो है प्लानिंग की बहुत ज़्यादा कमी है, लोग कंजेस्टेड हाउसेज में रहते हैं, सीवर जो लाइन है वो नहीं है, वाटर की क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिटोरिएट है। तो अर्बन प्लानिंग से ही डेवलपमेंट जुड़ा हुआ है। अगर अर्बन प्लानिंग में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करती है तो उससे जॉब भी बहुत ज़्यादा आने वाले टाइम में क्रिएट होने की संभावना है। साथ में जो है वो टाउन्स आने वाले टाइम में हेल्दी हो सकती हैं और लिवेबल हो सकती हैं। कोविड नाइन्टीन क्राइसिस जो है वो एक अपॉर्चुनिटी लेके आया है जिसका यूज़ गवर्नमेंट को करना चाहिए। अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमी फोरम में बोल रहे थे। उन्होंने बोला कि गवर्नमेंट को जो है वो सेफ अर्बन लिविंग, साथ में उन्होंने ये भी बोला कि जो गवर्नमेंट है वो बहुत ही कम जो मनी है वो इन्वेस्ट कर रही है सेफ़ अर्बन लिविंग के ऊपर। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि अर्बन एरियाज़ की आखिर क्यों ज़रूरत है कि अर्बन एरियाज़ में लिवेबल प्ले स्पेस होना चाहिए, साथ में जो हेल्थ क्राइसिस के ऊपर अर्बन एरियाज़ को ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो first hundred days of pandemic थे उसमें जो है वर्ल्ड वाइड जो टेन सिटीज़ में जो है कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन फैला था, तो टोटल केसेस में से फिफ्टीन परसेंट केसेस जो हैं वो टेन सिटीज़ से आ रहे थे। और जो सबसे बड़ी जो पॉपुलर सिटीज़ हैं INDIA की, जैसे कि बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, इनमें सबसे ज़्यादा रैपिड ट्रांसमिशन हुआ कोविड नाइन्टीन का, बिकॉज़ वहाँ पे बहुत ज़्यादा ही डेंसिफिकेशन, मतलब एक साथ बहुत सारे लोग रहते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को वो फॉलो नहीं कर सकते। अब यहाँ पे बात की जा रही है जो ग्लोबली रिकॉग्नाइज धारावी है, वहाँ पे वो एक तरह से जो है one of the highest slum densities हैं वहाँ पे, मतलब पूरे वर्ल्ड में एक साथ बहुत सारे लोग सिर्फ धारावी में ही रहते हैं। और वहाँ पे जो है एपिडेमियोलॉजिस्ट का कहना है कि बहुत ही लो वायरल इम्पैक्ट देखने को मिला, बिकॉज़ वहाँ पे जो है वो हार्ड इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है। अब अफोर्डेबल जो हाउसिंग है वो सबसे बड़ी ज़रूरत है कोई भी एक सिटीज़ को सस्टेनेबल बनाने के लिए या फिर हेल्दी बनाने के लिए, लेकिन INDIA में इसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया गया। जो स्पेक्यूलेटिव हाउसिंग इन्वेस्टमेंट है, मतलब लोग जो है वो जिनके पास मनी होता है वो अपना पैसा हाउसिंग प्रोजेक्ट में जो है वो लगा देते हैं और आने वाले टाइम में वो एक उसको एक इन्वेस्टमेंट की तरह लेते हैं। बट गवर्नमेंट को दूसरी तरफ जो है वो ध्यान देने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट जो है वो रेंटल हाउसिंग को प्रमोट कर सकती है, बिकॉज़ जो बिग सिटीज़ हैं, जो मेट्रो सिटीज़ हैं, वहाँ पे बहुत सारे ऐसे माइग्रेंट वर्कर्स जो हैं वो रहने जाते हैं और फिर वो अफोर्डेबल हाउसिंग उनको एक्सेस नहीं है, बिकॉज़ वो जो हाउसेस में रहने जाएंगे that will be costly to them, तो इस वो प्रेफर करते हैं कि वो स्लम एरियाज़ में रहें। तो गवर्नमेंट यहाँ पे कैसे इंटरवीन कर सकती है? गवर्नमेंट उनको वेल डिज़ाइन जो रेंटल हाउसिंग है वो प्रोवाइड कर सकती है, जिससे कि जो माइग्रेंट लेबर्स हैं या फिर जो लेस एफ्लुएंट मतलब कम अमीर जो लोग हैं वो उन हाउसेस में जो है वो रह सकते हैं। अब यहाँ पे यूएसए में सॉरी मुंबई में तक जो है वो हाउसिंग के लिए, रेंटल हाउसिंग के लिए किसी ने भी जो है इन्वेस्ट नहीं किया। सिर्फ जितना भी टोटल फंडिंग है उसमें से फाइव परसेंट बस जो है वो रेंटल हाउसिंग के लिए गया, वो भी प्राइवेट सेक्टर में। मींस लोगों ने ये बात सोच के कि इसको रेंट पे देना है, सिर्फ फाइव परसेंट ही ऐसे घर बनाए जो रेंट पे दिए गए। मतलब बहुत ही ख़राब कंडीशन है, मतलब लोगों को अफोर्डेबल रेंटेड हाउस मिलने की बहुत ही मुश्किल है। तो वो जो है ऐसी जगहों में रहेंगे जहाँ पे स्लम है, डेंसिटीज़ बहुत ज़्यादा है, एक साथ बहुत सारे लोग रह रहे हैं, अनहाइजीनिक है, वहाँ पे वाटर का क्राइसिस है, साथ में जो है वो ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं है, तो गवर्नमेंट को इस तरफ भी ध्यान देना चाहिए। और यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो स्कीम लेके आ सकती है central affordable rental housing complexes, उसको एक बहुत बड़े स्केल पे डिलीवर करना चाहिए। हालांकि ये जो स्कीम है ये गवर्नमेंट ने पहले ही लॉन्च की है कि वो जो अफोर्डेबल हाउसेज हैं, रेंटल हाउसिंग कॉम्प्लेक्सेस हैं, वो डिलीवर करने जा रही हैं। और ये जो हाउसेज हैं वो हर स्टेट में जो है वो बनना चाहिए, जैसे कि जो post war construction Europe, Japan और साउथ कोरिया में हुआ था। और गवर्नमेंट ने जो मोस्टली अभी फोकस किया है वो स्मार्ट सिटीज़ के ऊपर फोकस किया है, जो जिनमें पहले से ही रहने की सुविधा है, बट गवर्नमेंट को इस ओर ध्यान देना चाहिए। साथ में हर एक सिटी में कितने लोगों की रिक्वायरमेंट है, कितनी डिमांड है और कितनी सप्लाई है, इसका गवर्नमेंट के पास एक डाटा होना चाहिए। और ये बात तो सभी को पता है कि जो एयर पॉल्यूशन है उसके ऊपर लॉ होते हैं, म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए लॉ होते हैं, वाटर क्वालिटी के ऊपर लॉ होते हैं, बट वो एक टोकनिज्म की तरह वर्क कर रहे हैं, मतलब लॉ है लेकिन उनको कोई भी फॉलो नहीं कर रहा, उनको एनफोर्स नहीं किया जा रहा है। तो अब यहाँ पे राइटर का कहना है कि जो पास्ट में ऐसे ही केसेस थे, जैसे कि कॉलरा जो है वर्ल्ड में पेंडेमिक बना था, प्लेग पेंडेमिक था एंड ग्लोबल फ्लू पेंडेमिक था, वो सेंचुरी एगो मतलब सौ साल पहले वो आया था, लेकिन उससे भी बहुत ज़्यादा ही चेंज आए थे सीवरेज में, वेस्ट हैंडलिंग में, social housing and health care में, और उनकी वजह से जो डिसीज़ेज़ हैं वो रिड्यूस हुई थी। तो गवर्नमेंट जो है वो अभी पेंडेमिक से उसको एक ये चैलेंज आया है, तो गवर्नमेंट को अब पॉलिटिकल विल दिखानी है और इस चैलेंज को एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करना है, ये बात की जा रही है। अब ये जो नेक्स्ट आर्टिकल है इसमें बात की गई है the the need for maximum government, मतलब अभी जो भी गवर्नमेंट ने मेज़र लिए हैं वो सारे के सारे जो हैं वो एक प्रकार से ऐसा बोला जाता है कि किसी और के कंधे पे रख के बंदूक चलाना। तो अभी गवर्नमेंट ने जो भी अपने पॉलिसी डिसीज़न लिए हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, जो भी उन्होंने फिस्कल स्टिमुलस दिया है वो लोगों के ऊपर छोड़ा है कि आप मार्केट से लोन लीजिए, गवर्नमेंट उनको इंटरेस्ट रेट कट देगी, बट गवर्नमेंट को जो है क्या करना चाहिए उसके बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है। सबसे पहले गवर्नमेंट ने जो अभी थर्ड जो आत्मनिर्भर भारत पैकेज जो है लॉन्च किया है, तो इससे ये बात पता चलती है कि गवर्नमेंट ने फाइनली ये एक्सेप्ट कर लिया है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स जो हैं बहुत हाई हैं और उनको वापस से रिवाइव करने की ज़रूरत है। ऑलमोस्ट गवर्नमेंट का एक ऑस्ट्रिच लाइक बिहेवियर रहा है, जैसे ऑस्ट्रिच जो है अपनी कोई भी कोई भी आने वाला ख़तरा देखता है तो अपना सिर ज़मीन के अंदर डाल लेता है और ऐसा लगता है कि कोई ख़तरा आसपास है ही नहीं, तो वैसा ही कुछ यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
अब गवर्नमेंट जो है वो आ, उनका जो कोर वैल्यू है मिनिमम गवर्नमेंट मींस गवर्नमेंट जो है वो बहुत कम ही इंटरफेयर करेगी चीज़ों में, सिर्फ वो है रूल बनाने का काम गवर्नमेंट करेगी, लेकिन सारी चीज़ें जो हैं वो ऑटोमेटिकली खुद चलती रहेंगी। बट यहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है उसकी वजह से गवर्नमेंट को अपनी ये जो पॉलिसी है मिनिमम गवर्नमेंट की उसको चेंज करके मैक्सिमम गवर्नमेंट करना चाहिए और जो भी काम है वो गवर्नमेंट को ही अभी इस टाइम पे जो है वो करने की ज़रूरत है। जैसे आत्मनिर्भर भारत जो है पैकेज गवर्नमेंट लेके आई 1.0, 2.0, 3.0, तो गवर्नमेंट जो है लोगों से और बिजनेस हाउसेस से ये कहना चाहती है कि अगर आप इस फील्ड में ये वाला काम करते हैं, इस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं या ये ये जो डिफरेंट सेक्टर्स हैं इनसे रिलेटेड आप कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं या ओपन करते हैं तब आपको ये पैकेज दिया जाएगा। तो गवर्नमेंट को ऐसा ना करके जो है वो अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और इकोनॉमी को इस टर्मोइल से बाहर निकालना चाहिए। अब आत्मनिर्भर भारत जो पैकेज फंड था उसमें गवर्नमेंट ने 20.9 लाख करोड़ रुपीस का पैकेज लॉन्च किया था, लेकिन उसमें से जो 17.9 लाख करोड़ रुपीस थे वो सिर्फ गवर्नमेंट ने किस काम के लिए दिए थे कि जो लोग हैं वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस से लोन ले लें और अपना जो काम है उसको आगे बढ़ाएं। पीपल जो है वर्किंग प्रोफेशनल हैं वो लोन ले लें, कोई कंपनीज़ हैं वो डिफरेंट डिफरेंट जो है वो लोन ले लें, क्रेडिट गारंटी की तरह एक प्रकार से लोग गवर्नमेंट ने लोगों को दिया था। बट उसके बाद जो दूसरे जो पैकेज गवर्नमेंट ने लॉन्च किए उसमें भी यही सब चलता रहा। तो गवर्नमेंट का ये मानना है कि ऐसा करने से जो बिज़नेस सेक्टर है वो और ज़्यादा मनी जो है वो गवर्नमेंट की जो ये स्कीम्स हैं उनसे जो है वो एज अ क्रेडिट या एज अ लोन लेंगे और फिर मार्केट में जो है कंस्ट्रक्शन मतलब जो है सप्लाई बढ़ेगी तो धीरे धीरे जो है डिमांड बढ़ने की वजह से वापस से इकोनॉमी अपने शेप में आ जाएगी। बट जो राइटर का कहना है कि जो भी कॉरपोरेट इन्वेस्टमेंट होती है, जो बड़े बड़े कॉरपोरेट हाउस हैं वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो देखते हैं, वो डिपेंड करता है कि उनकी सेल्स कितनी है और दूसरी चीज़ अगर सेल्स ज़्यादा है तब वो क्रेडिट जो है मार्केट से लेते हैं, उसके बाद री इन्वेस्ट करते हैं। बट यहाँ पे अगर दोनों में से कोई भी एक चीज़ जो है उसमें गवर्नमेंट को जो है प्रॉब्लम हुई, दोनों में से कोई भी एक चीज़ या तो सेल या फिर जो है क्रेडिट, उसमें अगर कहीं पे भी प्रॉब्लम आती है तो उसमें जो है डिक्लाइन देखने को मिलेगा इन्वेस्टमेंट में। तो अब अगर गवर्नमेंट चाहती है कि इन्वेस्टमेंट को रिवाइव किया जाए तो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट काम गवर्नमेंट को करना चाहिए, पहली चीज़ ये है कि अगर सेल्स लो हैं, इसका मतलब जो फैक्ट्रीज़ हैं उनके पास ऑलरेडी जो है वो आ, अपनी जो फुल कैपेसिटी है उससे लोवर पे वर्क कर रही हैं। तो गवर्नमेंट अगर लोन प्रोवाइड करेगी भी तो जो लोन है वो जो कंपनीज़ हैं वो नहीं अफोर्ड कर पाएंगी, नहीं ले पाएंगी, because since इस अकेला सिर्फ इसलिए लोग जो है वो लोन नहीं ले सकते कि गवर्नमेंट ने रेट जो है वो कम कर दिया है। दूसरी तरफ डिमांड भी बढ़ना चाहिए, और डिमांड कैसे बढ़ेगी? यहाँ पे डिमांड बढ़ाने का तरीका जो है वो जो है राइटर का कहना है कि गवर्नमेंट को डिमांड को इंक्रीज़ करने के लिए सबसे पहले जो F R B M act है, physical responsibility and budgetary management जो एक्ट है, जो ये बात कहता है कि जो फिजिकल डेफिसिट है वो 3.5% ऑफ the GDP नहीं होना चाहिए, तो उसको गवर्नमेंट को वो जो F R B M act के जो प्रोविज़न है उसको अभी कुछ टाइम के लिए पेंडेमिक की वजह से उसके ऊपर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, उसको नहीं मानना चाहिए, जिससे कि सबसे पहले गवर्नमेंट को जो है वो इंजेक्ट करना चाहिए अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख करोड़ रुपीस का एक फिस्कल पैकेज। मतलब या तो वो इसको बोरो कर सकती है आरबीआई से या डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन से, या फिर इसको मोनेटाइज भी कर सकती है। मोनेटाइज कैसे करेगी? रिज़र्व बैंक से जो है वो हेलीकॉप्टर मनी के तौर पे, मींस रिज़र्व बैंक उतना जो मनी है वो गवर्नमेंट की क्रेडिट गारंटी के ऊपर जो है प्रिंट करके लोगों के अकाउंट में गवर्नमेंट को पहुंचाना चाहिए। और ये जो स्टिमुलस है इसमें जो है गवर्नमेंट को फ्री राशन, जो भी अदर एसेंशियल चीज़ें हैं जैसे कुकिंग गैस है और सोप है और ऑयल है, ये सारी चीज़ें साथ में जो है कैश ट्रांसफ़र भी गवर्नमेंट को देना चाहिए जब तक कि लोगों को जो है वो एम्प्लॉयमेंट उनकी जो है फिर से वापस नहीं आ जाती। और गवर्नमेंट को जो है अर्बन एम्प्लॉयमेंट के लिए जो है स्कीम लॉन्च करनी चाहिए। अब यहाँ पे सबसे बड़ी जो अपॉर्चुनिटी है, गवर्नमेंट क्या कर सकती है, जो हेल्थ सेक्टर है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो सबसे ज़्यादा INDIA में उसकी प्रॉब्लम है। तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट जो ये मनी है उसको हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में डायरेक्टली अपनी तरफ से जो है पुट कर सकती है, तो उसमें हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर भी इम्प्रूव हो जाएगा कि आने वाले टाइम में ऐसी कोविड नाइन्टीन जैसी कोई सिचुएशन आती है तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत रहेगा कंट्री का, और दूसरी तरफ जो है लोगों को जॉब भी मिल जाएंगी। और दूसरा गवर्नमेंट जो है वो कार्बन कटिंग कर सकती है, मतलब जो पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो रहा है तो उसको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो ग्रीन टेक्नोलॉजी के ऊपर जो है जा सकती है। इससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा और लोगों को पॉल्यूशन से भी, एमिशन से भी निजात मिलेगी। अब यहाँ पे राइटर का कहना है कि जो क्राइसिस है वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह आया है, तो गवर्नमेंट को अब लोगों की हेल्थ के लिए इकोनॉमिक और क्लाइमेट पॉलिसीज़ के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। और अगर गवर्नमेंट अभी नहीं करती है तो आने वाले टाइम में जो जनरेशन्स हैं वो बहुत ज़्यादा ही परेशान होने वाली है और ये एक तरह से अपॉर्चुनिटी है जिसको गवर्नमेंट को यूज़ करना चाहिए। अब ये जो सेकेंड आर्टिकल है इसमें बात की जा रही है कि जो टू वैक्सीन्स हैं, एक है जो फाइज़र कंपनी की एमआरएनए वैक्सीन है और दूसरा जो मॉडर्ना कंपनी की एमआरएनए वैक्सीन है। तो जो फाइज़र है उसने अपना रिज़ल्ट जो है वो अनाउंस किया फ़ेज़ थ्री ट्रायल का, उसमें ये पता चला कि उसकी 94.5 परसेंट जो है एफिकेसी है। उसमें जो 95 लोग हैं उसमें से जो 90 लोग हैं उनको प्लेसिबो दिया गया था और 5 परसेंट जिनको रियल वैक्सीन दी गई थी उनमें जो है वो कोविड नाइन्टीन के लिए बचाव ऐसा ऑब्ज़र्व किया गया। तो दूसरी चीज़ जो मॉडर्ना की वैक्सीन है उसने भी ये ये बात वहाँ से भी पता चली कि ये भी आ, जो इन्फेक्शन है उसको प्रिवेंट कर सकती। अब यहाँ पे सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो पॉइंट है कि जो वैक्सीन है वो तो ठीक है कि हाँ थोड़ा बहुत चल जाएगा, उनकी एफिकेसी वन परसेंट इधर उधर हो सकती है, लेकिन वैक्सीन को स्टोरेज और वैक्सीन की जो ट्रांसपोर्ट है उसके लिए सबसे बड़ी चीज़ जो चाहिए है वो है थर्मो स्टेबिलिटी, because जो M R N A vaccine है वो ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे थर्मो स्टेबल नहीं रहेगी। उसका जो प्रोटीन है या जो उसका आर एन ए का स्ट्रेन है वो जो है मेल्ट हो जाएगा और वो उतने टेम्परेचर पे स्टेबल नहीं रह पाएगा। तो जो मॉडर्ना वैक्सीन है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे सिक्स मंथ तक के लिए जो है स्टेबल रह सकती है, two to eight degree Celsius पे थर्टी डेज़ के लिए और रूम टेम्परेचर पे ट्वेल्व आवर्स के लिए स्टेबल रह सकती है। तो ये वैक्सीन जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट हो जाती है। लेकिन जो फाइज़र कंपनी की वैक्सीन है उसके लिए माइनस सेवेंटी से minus eighty degree Celsius temperature चाहिए, जो कि इवन यूएसए को भी इतनी लार्ज स्केल पे इंट्रोड्यूस करना बहुत ही मुश्किल होने वाली है। तो अब जो फाइज़र कंपनी है वो इस बात के लिए एग्ज़ामिन तो कर रही है कि कैसे इस वैक्सीन का जो फार्मूला है उसमें चेंज किए बिना उसके जो टेम्परेचर पे जो स्टेबिलिटी है, कम टेम्परेचर पे उसके स्टेबिलिटी को लाया जा सके। तो अब जो मॉडर्ना की वैक्सीन है वो ज़्यादा एक्सेस करा सकती है बहुत सारी कंट्रीज़ में, अगर उसके जो मिलियंस डोजेज़ जो हैं वो बन गए, because वो कम temp means minus twenty temperature पे भी स्टेबल रह सकती है। अब यहाँ पे इंडिया की कंडीशन की बात की जा रही है कि इंडिया जो है वो ज़्यादातर इंडिया का जो डिस्ट्रिक्ट है वो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंडर कवर्ड है, तो वहाँ पे जो पोलियो वैक्सीन है उसको ऑलरेडी माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे स्टोर किया जाता है, तो गवर्नमेंट को ज़्यादा मनी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होगी वैक्सीन के स्टोरेज में। और जो मॉडर्ना वैक्सीन है वो ज़्यादातर पार्ट्स में इंडिया के पहुंच सकती है because वो थर्टी डिग्री तक स्टेबल, थर्टी डेज़ तक स्टेबल है टू से एट डिग्री सेल्सियस में। लेकिन सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो ये है कि अभी इंडिया ने जो मॉडर्ना के वैक्सीन मैन्युफैक्चर हैं वहाँ से किसी ने भी जो है वो टाई अप नहीं किया है। अब दूसरी चीज़ बात की जा रही है कि जो M R N A vaccine है वो इंडिया में भी बनाई जा रही है। जो एमक्योर फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड है उनका कहना है कि जो वैक्सीन है वो स्टेबल हो सकती है 45 डेज़ के लिए टू टू एट डेज़ में, और उनका जो है वो एनिमल ट्रायल जो है वो किया जा रहा है। अब यहाँ पे M R N A vaccine के बारे में बात की जा रही है कि जो एम आर ए वैक्सीन है उसकी जो उसमें जो है वो एक लिपिड नैनो पार्टिकल होता है जो कि आर एन ए को वाइंड करके रखता है। मींस ये कैप्सूल की तरह है और आर एन ए इसके ऊपर रहता है, ये है लिपिड और आर एन ए जो है वो इसके अंदर रहता है। जैसे कि जो चॉकलेट है उसको मेल्ट होने से बचाने के लिए उसके ऊपर जो है कैंडी के ऊपर उसको रखा जाता है, तो वैसे ही वैक्सीन को एनकैप्सुलेट किया जाता है। अब लेकिन ये बात है कि जो एम आर एन ए का जो स्ट्रेन होता है बहुत ही कमज़ोर होता है, तो उसको तो टूटने से बचाने के लिए बहुत कम टेम्परेचर पे स्टोरेज करने की ज़रूरत होती है। अगर आपको डिस्कशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। Thank you very much.